हफ्ते के पहले दिन मर्यम मगदिलिनी ऐसे तड़के के अभी अंधेरा ही था कब्र पर आई और देखा कि पत्थर कब्र पर से हटा हुआ है पस वो शमाउन पत्रस और दूसरे शागिर्द के पास जिसे येशु अजीज रखता था दोड़ी हुई गई वो खुदावन को कब्र से निकाल कर ले गए और हमें मालूम नहीं उन्हें कहां रख दिया पस पत्रस और वो दूसरा शागिर्द निकल कर कब्र की तरफ चले वो दोनों साथ साथ दोड़े मगर वो दूसरा शागिर्द पत्रस से आगे बढ़कर कब्र पहले पहुँचा शमून पत्रस उसके पीछे पीछे पहुँचा और उसने कब्र के अंदर जाकर देखा कि सूती कपड़े पड़े हैं और वो रुमाल जो उसके सर पर बंधा हुआ था सूती कपड़ों के साथ नहीं बलकि लप्टा हुआ एक जगे अलग पड़ा है फिर वो दूसरा शागिर्द भी जो पहले कब्र पर आया था अंदर गया और उसने देख कर यकीन किया वो अब तक इस नविश्टे को ना जानते थे जिसके मताबक उसका मुर्दों में से जी उठना जरूर था पस ये शागिर्द अपने घर को वापस चाले गए लेकिन मर्यम बाहर कब्र के पास खड़ी रोती रही और जब रोते-रोते कब्र की तरफ जुक कर अंदर नजर की तो दो फरिष्टों को सफैद पोशाग पहने हुए एक को सिरहाने और दूसरी को पैंते बैठे देखा जहां येसु की लाश पड़ी थी उन्होंने उससे कहा आए औरत तू क्यों रोती है वो मेरे खुदावन को उठा के ले गए और मालुम नहीं उसे कहा रखा तब वो पीछे मुड़ी और येसु को खड़े देखा और ना पहचाना कि ये येसु है ए औरत तो क्यों रोती है तो किसको ढूनती है वो उसे बागबान समझी और उससे कहा जनाव अगर आपने उसको यहां से उठाया है तो मुझे बताए ताकि मैं उसे ले जाओं मर्यम वो उसकी तरफ मुड़ी और उससे इबरानी में कहा इसका मतलब है उस्ताद मुझे ना चूँ क्योंकि मैं अब तक बाप के पास उपर नहीं गया लेकिन मेरे भाईयों के पास जाकर उचसे कहा कि मैं अपने बाप और तुम्हारे बाप और अपने खुदा और तुम्हारे खुदा के पास उपर जाता मरियम मगदलेनी ने आकर शागिर्दों को खबर दी कि मैंने खुदावंद को देखा और उसने मुझसे ये बातें कही फिर उसे दिन जो हफ़ते का पहला दिन था शाम के वक्त जब वहां के दर्वाजे जहां शागिर्द थे यहूदियों के डर से बंद थे येसू आकर बीच में खड़ा हुआ और उनसे कहा तुम्हारी सलामती हो और ये कहकर उसने अपने हाथों और पसली को उन्हें दिखाया पस शागिर्द खुदावंद को देख कर खुश हुए येसू ने फिर उनसे कहा तुम्हारी सलामती हो जिस तरह बाप ने मुझे भेज़ा है मैं तुम्हे भेज़ता हूँ फिर उसने उन पर फूंका रुहूल को दुस लो जिनके गुनाह तुम बक्षो उनके बक्षे गए है जिनके गुनाह तुम कायम रखो उनके कायम रखे गए है बत्तत बन्माइब काया